हेलो एवरीवन, मेरा नाम है पूजा और आप देख रहे हैं Kitchen Bhandar यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पानी पूरी का आलू मसाला रेसिपी, जो काफ़ी तीखा चटपटा सा होता है और इसे बनाने में भी टाइम कम लगता है। तो चलिए जल्दी से बना लेते हैं। आलू मसाला बनाने के लिए पहले हम इसके लिए चटनी बनाएंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पे एक मिक्सी का जार लिया है। यहाँ पे मैं एक कप पुदीना की पत्ती ली हूँ, जिसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। इसे इसमें डाल देंगे। साथ ही मैंने यहाँ पे हाफ कप धनिया पत्ती लिया है, इसे मैंने रफली चॉप कर लिया है। और यहाँ पे सात से आठ हरी मिर्च ली है और एक इंच अदरक का टुकड़ा, इसे भी इसमें डाल देंगे। और एक लौंग, सात से आठ काली मिर्च, हाफ टी स्पून भुना हुआ जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून नमक। और इसमें हम थोड़ा पानी डालकर इसको फाइन सा पीस लेंगे। एक बार में पानी नहीं डालेंगे, बीच में ज़रूरत पड़ेगा तो पानी इसमें डालेंगे। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छे से पीस लिया है। इस चटनी को आप पानी पूरी की पानी बनाने में भी यूज कर सकते हैं, साथ ही इसे हम अपने पानी पूरी के आलू मसाले में भी डाल सकते हैं। और इस चटनी को आप किसी भी सैंडविच या पकौड़े के साथ खा सकते हैं। ये चटनी बहुत अच्छी लगती है। तो चलिए आलू मसाला बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने छः से सात बॉयल्ड आलू लिए हैं, जिसे मैंने रफली मैश कर लिया है। हमें इसे एकदम फाइन मैश नहीं करना है।
यहाँ पे मैंने काले चने लिए हैं, जिसे मैंने बॉइल्ड कर लिया है नमक डालकर, और इसे मैंने हींग और लाल मिर्च से भून लिया है। और कुछ चनों को मैंने मैश कर लिया है, ये देखिए। तो इसे भी हम इसमें डाल देते हैं। हैदराबादी इसी तरह बनाते हैं आलू मसाला, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं यहाँ खटास के लिए इसमें इमली का पल्प डाल रही हूँ, ये एक टीस्पून है। आप इसकी जगह आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। एक हरी मिर्च जिसे मैंने फाइन चॉप कर लिया है, एक प्याज जिसे मैंने रफली चॉप कर लिया है, बहुत ज़्यादा फाइन नहीं किया है हमने इसे। अगर आपको पसंद है तो डालिए, नहीं तो इसे स्किप कर सकते हैं। Half teaspoon chaat masala, half teaspoon भुना जीरा पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर, ये भुनी हुई है। और साथ ही जो हमने पुदीने और धनिया पत्ती की चटनी बनाई थी तीखी वाली, उसे भी हम इसमें डाल देंगे। दो से तीन चम्मच, आपको जिस हिसाब से तीखा पसंद हो उस हिसाब से डाल सकते हैं। थोड़े से लाल मिर्च पाउडर, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। यहाँ पे मैं एक कप पानी पूरी का पानी डाल रही हूँ, चॉप हरा धनिया। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मैं यहाँ पे नमक डालना भूल गई थी, तो यहाँ पे मैं हाफ टी स्पून नमक डाल दे रही हूँ। ये काला नमक है। हमने नमक चने में भी बॉईल करते टाइम डाला था, हमारी चटनी में भी नमक था, जो पानी पूरी का पानी था उसमें भी नमक था, तो उस हिसाब से हम नमक इसमें डालेंगे। अब इन सबको मिक्स कर लेते हैं।
साथ ही यहाँ पे मैं चार पूरी को क्रश करके डाल दे रही हूँ। मुझे ये बहुत अच्छा लगता है। अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। जो पूड़ियाँ नहीं फूलती हैं उसे इसमें डाल दें।
अब इन सबको मिक्स कर लेते हैं।
अगर आपको आलू का मसाला थोड़ा गीला चाहिए तो आप इसमें पानी थोड़ा और डाल सकते हैं, लेकिन मुझे परफेक्ट लग रहा है तो मैं पानी नहीं ऐड करूंगी।
तो हमारा पानी पूरी के लिए आलू मसाला बनकर तैयार है। इसके ऊपर से मैं थोड़ा सा हरा धनिया स्प्रिंकल कर देती हूँ। तो कैसा लगा आप मुझे कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को हिट कर दीजिए, जिससे कि मेरे आने वाले नए वीडियो आप सबसे पहले देख सके। तो इसी तरह से मैं और भी आपके लिए इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आती रहूंगी। मैं मिलूंगी अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।